नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने channel smart study cell में। तो जैसा कि हमारी सीरीज चल रही है मोस्ट इंपॉर्टेंट सामान्य ज्ञान प्रश्न की, उसका ये ट्वेंटी फोर्थ लेक्चर है। तो फ्रेंड्स, यह सीरीज़ आपके एग्जाम के लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहेगी क्योंकि मैंने हर पार्ट में सिलेक्टेड एंड इंपॉर्टेंट क्वेश्चन लिए हैं। तो वीडियो को पूरा देखिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं फर्स्ट क्वेश्चन से। भारत के किस राज्य को भारत की उगते सूर्य की भूमि कहा जाता है? तो जब सूर्य राइज करता है तो भारत का सबसे पहला राज्य आता है अरुणाचल प्रदेश, इसीलिए अरुणाचल प्रदेश को भारत की उगते सूर्य की भूमि कहा जाता है। एंड सूर्य राइज के टाइम दुनिया की सबसे पहली कंट्री आती है जापान, इसलिए जापान को दुनिया की उगते सूर्य की भूमि कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, टाइम पत्रिका की विश्व की सबसे बड़ी जगहों की 2019 की सूची में कौन सी मूर्ति चित्रित की गई है? तो इस मूर्ति का नाम है स्टैचू ऑफ यूनिटी, जो कि सरदार वल्लभ भाई पटेल की मूर्ति है। एंड इसकी हाइट कितनी है? इसकी हाइट है एक सौ बयासी मीटर। एंड ये कहाँ पर बनी हुई है? यह बनी है गुजरात में। एंड किस नदी के किनारे बनी है? यह बनी है नर्मदा नदी के किनारे पे। एंड इसमें जो जटायु स्कल्पचर है, ये दुनिया का सबसे बड़ा बर्ड स्कल्पचर है। दुनिया का सबसे बड़ा बर्ड स्कल्पचर है जटायु स्कल्पचर। एंड ये बना कहाँ पर है? ये बना है केरला में। नेक्स्ट क्वेश्चन, पहला टी ट्वेंटी विश्व कप को किसने जीता था? तो पहला टी ट्वेंटी विश्व कप जीता था भारत ने। एंड भारत ने फाइनल में किसे हराया था? फाइनल में भारत ने हराया था पाकिस्तान को। एंड किसकी कप्तानी में जीता था हमने पहला टी ट्वेंटी विश्व कप? यह हमने जीता था महेंद्र सिंह धोनी की कप्तानी में। नेक्स्ट क्वेश्चन, मदर टेरेसा को नोबेल पुरस्कार किसके लिए मिला था? मदर टेरेसा जिन्हें सेंट टेरेसा ऑफ कोलकाता भी बोला जाता है। एंड मदर टेरेसा का जन्म कहाँ हुआ था? इनका जन्म हुआ था मैसेडोनिया में। मैसेडोनिया में इनका जन्म हुआ था। एंड इन्होंने एक चैरिटी भी फाउंड की थी जिसका क्या नाम था? Missionaries of Charity. Missionaries of Charity भी फाउंड की थी मदर टेरेसा ने। तो मदर टेरेसा को नोबेल पुरस्कार किसके लिए मिला था? इन्हें नोबेल पुरस्कार मिला था शांति के लिए, यानी कि पीस के लिए। एंड नोबेल पुरस्कार पाने वाली ये पहली भारतीय महिला थी। नेक्स्ट क्वेश्चन, कमरे के ताप में कौन सी धातु तरल अवस्था में बनी रहती है? तो कमरे के ताप में मरकरी तरल अवस्था में बनी रहती है। एंड मरकरी को हम डिनोट किससे करते हैं? इसको हम डिनोट करते हैं Hg से। एंड एटॉमिक नंबर क्या है मरकरी का? एटॉमिक नंबर है 80। एंड मेल्टिंग पॉइंट क्या है मरकरी का? मेल्टिंग पॉइंट है minus thirty eight point eight three degree Celsius. And एक और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन क्या पूछा जाता है मरकरी से रिलेटेड कि क्विक सिल्वर के नाम से कौन सा एलिमेंट जाना जाता है? क्विक सिल्वर के नाम से जाना जाता है मरकरी। नेक्स्ट क्वेश्चन, मधुमक्खी के डंक में क्या होता है? तो मधुमक्खी के डंक में होता है एसिड। एंड कौन सा एसिड होता है इसमें? बाकी इंसेक्ट्स की तरह इसमें भी होता है फॉर्मिक एसिड। फॉर्मिक एसिड होता है मधुमक्खी के डंक में। नेक्स्ट क्वेश्चन, दो नदियों के बीच की उपजाऊ भूमि को क्या कहा जाता है? तो दो नदियों के बीच की भूमि को बोला जाता है दोआब। एंड दोआब की जो भूमि होती है ये बहुत ज़्यादा उपजाऊ होती है। एंड इसके एग्जाम्पल क्या है? एक तो है बीस्ट दोआब, इसको कौन सी दो नदियां बनाती हैं? इसको बनाती हैं ब्यास एंड सतलुज नदी। एंड एक है रचना दोआब। रचना दोआब को कौन सी दो नदियां बनाती हैं? इसको बनाती हैं रावी एंड चिनाब नदी। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्न में से किस राज्य की सीमा तीन देशों की अंतर्राष्ट्रीय सीमा से मिलती है? तो ऐसा कौन सा राज्य है जिसको तीन देशों की सीमा लगती है? यह है अरुणाचल प्रदेश। तो किन तीन देशों की सीमा लगती है अरुणाचल प्रदेश को? तो हमारे भारत के सबसे जो ईस्ट में पाया जाता है वो है अरुणाचल प्रदेश। और अरुणाचल प्रदेश के इस साइड पाया जाता है भूटान। एंड अरुणाचल प्रदेश के ऊपर की साइड पाया जाता है चाइना। एंड अरुणाचल प्रदेश के इस साइड पाया जाता है म्यांमार। तो इन तीन देशों की सीमा लगती है अरुणाचल प्रदेश को। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारतीय सिविल सेवा किस गवर्नर जनरल के शासन के दौरान आरंभ की गई थी? तो भारतीय सिविल सेवा आरंभ की गई थी लॉर्ड कार्नवालिस के दौरान। एंड सिविल सर्विस को क्रैक करने वाले पहले भारतीय कौन थे? पहले भारतीय थे सत्येंद्र नाथ टैगोर, जो कि ब्रदर थे रविंद्रनाथ टैगोर के। नेक्स्ट क्वेश्चन, किस स्टेडियम का नाम बदलकर अरुण जेटली स्टेडियम रख दिया गया है? तो इस स्टेडियम का पहले नाम था फिरोज शाह कोटला स्टेडियम, जिसका अब नाम रख दिया गया अरुण जेटली स्टेडियम। एंड अरुण जेटली कौन थे? ये हमारे पूर्व वित्त मंत्री थे। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत में राष्ट्रीय महिला दिवस किस दिन मनाया जाता है? तो भारत में राष्ट्रीय महिला दिवस मनाया जाता है तेरह फरवरी को। एंड तेरह फरवरी को ही विश्व रेडियो दिवस भी मनाया जाता है। विश्व रेडियो दिवस भी तेरह फरवरी को मनाया जाता है। एंड अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस किस दिन मनाया जाता है? अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस मनाया जाता है आठ मार्च को। तो दोनों ही डेट्स को याद रखना है कि राष्ट्रीय महिला दिवस मनाया जाता है तेरह फरवरी को एंड अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस मनाया जाता है आठ मार्च को। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्न में से किस हड़प्पा स्थल में बंदरगाह थी? तो यह थी लोथल में। एंड लोथल कहां पर है? यह है गुजरात में। एंड कौन सी नदी के किनारे पर है? यह है भोगवा नदी के किनारे पर। एंड लोथल को फाउंड किसने किया था? लोथल को फाउंड किया था एस आर राव ने। नेक्स्ट क्वेश्चन, बंगाल की खाड़ी में गिरने के बाद ब्रह्मपुत्रा नदी को किस नाम से जाना जाता है? तो बंगाल की खाड़ी में गिरने के बाद ब्रह्मपुत्रा नदी को जाना जाता है मेघना नदी के साथ। एंड इसको कंफ्यूज नहीं करना जमुना नदी के साथ, क्योंकि जब ब्रह्मपुत्र नदी एंटर करती है बांग्लादेश में तब इसको जाना जाता है जमुना नदी के साथ। एंड जब यह बांग्लादेश को लीव करती है एंड बंगाल की खाड़ी में जाके गिरती है तब इसको बोला जाता है मेघना नदी, क्योंकि मणिपुर से एक नदी आती है मेघना, वो आके इसमें मिल जाती है, तब इसका नाम होता है मेघना। बट जब ये एंटर करती है बांग्लादेश में तब इसका नाम है जमुना। एंड ये क्या असम से होती हुई आती है एंड असम में ये क्या एक द्वीप बनाती है जिसका क्या नाम है?
मांजुली द्वीप। एंड ये द्वीप क्या दुनिया का सबसे बड़ा नदी द्वारा बनाया गया द्वीप है एंड जिसको क्या असम की सरकार ने डिस्ट्रिक्ट घोषित किया हुआ है। तो यह बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि मांजुली द्वीप को कौन सी नदी बनाती है, तो इसको बनाती है ब्रह्मपुत्र नदी। एंड ये नदी क्या अरुणाचल प्रदेश से होती हुई आती है। अरुणाचल प्रदेश में इसको क्या बोला जाता है? अरुणाचल प्रदेश में इसको बोला जाता है दिहांग। एंड ये नदी आती कहाँ से? ये आती है मानसरोवर नामक जगह से, मानसरोवर नामक जगह से आती है जो कि तिब्बत में है। एंड वहां पर इसको किस नदी से नाम से जाना जाता है? वहां पर इसको जाना जाता है सांगपो नदी के नाम से। तो सभी नामों को अच्छे से याद रखना है कि सबसे पहले ये मानसरोवर नामक जगह से शुरू होती है जो कि तिब्बत में है, वहां पर इसको जाना जाता है सांगपो नदी के नाम से। फिर ये अरुणाचल प्रदेश में आके यू टर्न लेती है, वहां पर इसको जाना जाता है दिहांग नदी के नाम से। एंड फिर ये असम में जाती है एंड असम में इसको जाना जाता है ब्रह्मपुत्रा नदी के नाम से, जहां पर ये क्या है मांजुली द्वीप बनाती है। एंड फिर ये क्या है बांग्लादेश में फिर से यू टर्न लेती है और वहां पर इसको जाना जाता है जमुना नदी के नाम से। एंड लास्ट में जब ये बंगाल की खाड़ी में गिरती है तब इसको जाना जाता है मेघना नदी के नाम से। एंड इसमें जो पद्मा नदी है, पद्मा नदी किसे बोला जाता है कि जब गंगा नदी डिवाइड होती है पश्चिम बंगाल में दो हिस्सों में, भागीरथी एंड हुगली, तो भागीरथी जब एंटर करती है बांग्लादेश में तब इसको जाना जाता है पद्मा नदी के नाम से। एंड ये पद्मा नदी क्या फिर समा जाती है इसी ब्रह्मपुत्र नदी में। तो इस क्वेश्चन का आंसर क्या हो जाएगा? मेघना नदी। तो ये था आज की वीडियो का लास्ट क्वेश्चन। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ इसे लाइक करें एंड अपने फ्रेंड्स एंड ग्रुप्स के साथ शेयर भी करें। चैनल को सब्सक्राइब कर लें एंड बेल के आइकन को भी प्रेस करें ताकि मैं जब भी वीडियो अपलोड करूं तो आपको सबसे पहले नोटिफिकेशन आए। तो मिलते हैं अगली वीडियो में। Thank you friends.